नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। प्रदेश सरकार भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म करने के दावे तो करती है, लेकिन यह धरातल पर कितना कारगर है इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब अधिकारी कर्मचारी तबादला होने के बावजूद भी बिना खौफ के अपने मन मुताबिक अपनी नौकरी कर रहे हैं। हरियाणा के करनाल जिले से ऐसा ही एक मामला सामने आया था जिसे Samachar Express ने जोर शोर से उठाया भी था। मामला करनाल के ईएसआई अस्पताल से जुड़ा है। आपको बता दें कि ईएसआई विभाग की कमान प्रदेश के उपमुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला के हाथ में है। हालांकि उपमुख्यमंत्री के पास जितने भी विभाग हैं उनमें से कई विभाग पहले से ही सवालों के घेरे में आए हैं, जो मीडिया की सुर्खियां भी बने, और अब करनाल का ईएसआई अस्पताल भी सवालों के घेरे में आ गया है। करनाल ईएसआई अस्पताल में तैनात महिला डॉक्टर अलका गिरोत्रा गत कई वर्षों से ट्रांसफर ऑर्डर होने और डिप्यूट किए जाने के बावजूद भी अपने जिले को छोड़ने का नाम नहीं ले रही थी, जबकि करनाल जिले में वह जिस पोस्ट पर बैठी थी उसकी सुविधा ही ईएसआई अस्पताल में नहीं है। डॉक्टर अलका गिरोत्रा सरकारी आदेशों की कैसे धज्जियां उड़ा रही थी, इसकी पुष्टि इस बात से होती है कि उसे ट्रांसफर करने के साथ ही जिस जिले में सप्ताह में एक या दो दिन के लिए डिप्यूट किया जाता था वह वहां पर भी नहीं जाती थी, जबकि उन अस्पतालों में मरीज अपने उपचार के लिए आकर लौट जाते थे। कारण है कि वहां वह डॉक्टर उपलब्ध ही नहीं होती थी। यही नहीं, ट्रांसफर ऑर्डर आने के बाद महिला डॉक्टर मानसिक तनाव और चोट की बात कहकर मेडिकल लीव पर भी चली गई थी। वहीं जब इस संबंध में अधिकारियों से बात की गई तो वह Punjab and Haryana Chandigarh high court का स्टे होने की बात कहकर इस बात को टाल गए और साथ ही स्टे ऑर्डर की फोटोकॉपी मंगवाने पर उसे उपलब्ध भी नहीं करवा पाए। वहीं सीएमओ डॉक्टर शिव कुमार ने कहा था कि वह लगभग एक साल से डॉक्टर अलका गिरोत्रा को करनाल में देख रहे हैं। सीएमओ डॉक्टर शिव कुमार ने यह दावा भी किया था कि डॉक्टर अलका ने ट्रांसफर ऑर्डर का स्टे ले रखा है और कोर्ट के आदेशों से बैठी है, किंतु बार-बार मांगने पर भी स्टे ऑर्डर ना देना उनके द्वारा किए गए दावों की झूठ की पोल खोल रहा है।
जबकि जो पिटीशन डॉक्टर अलका ने हाई कोर्ट में डाली थी, उसका फैसला 15 फरवरी को आया, जिसमें डॉक्टर अलका को हाई कोर्ट से कोई प्राथमिक रिलीफ नहीं मिला और विभाग में बैठे अधिकारियों के हाथ पांव फूल गए। आनन फानन में एक फरवरी के तबादले के आदेश त्वरित जारी कर दिए गए। अब सवाल यह आता है कि डॉक्टर शिव कुमार ने Samachar Express को झूठ क्यों कहा कि डॉक्टर अलका को कोर्ट से स्टे मिला हुआ है। आप देख लेना, ये बात वह कह शिव कुमार लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को गुमराह करना चाह रहे थे। क्या इसमें सीएमओ डॉक्टर शिव कुमार का कोई फायदा था या उन पर कोई दबाव? यह तो जांच का विषय है। आप सुनिए डॉक्टर शिव कुमार ने कितने दावे के साथ Samachar Express को बताया था कि डॉक्टर अलका का कोर्ट के पास स्टे है। सुनिए आप ये ऑडियो।
नो जी हाई हाई कोर्ट के ऑर्डर पे बैठी है जी मेरे ऑर्डर से नहीं बैठी। हाई कोर्ट के ऑर्डर है स्टे ऑर्डर है जी इनके पास। वो देख लेना आप। नो जी हाई हाई कोर्ट के ऑर्डर पे बैठी है जी मेरे ऑर्डर से नहीं बैठी। हाई कोर्ट के ऑर्डर है स्टे ऑर्डर है जी इनके पास। वो देख लेना आप।
आपने यह ऑडियो भी सुनी और अब यह दूसरी ऑडियो भी सुनिए, जब वह अपनी ही कही बात से मुकर गए।
क्या हुआ अलका गिलोत्रा का?
क्या हुआ? रिलीव कर दी थी जी कल?
नहीं कल रिलीव तो करी आपने हाईकोर्ट के जब सुनवाई होगी उसके बाद की ना रिलीव। आप आपने मुझे स्टे का कहा था कि हाई कोर्ट से स्टे है वो देख लेना।
हाँ जी पहले मेडिकल हाँ जी नहीं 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 मैंने ये नहीं कहा।
आप हाई कोर्ट की ऑफिशियल साइट पर डाले गए ऑर्डर की कॉपी भी देखें, जिसमें डॉक्टर अलका को स्टे नहीं मिला है। सवाल यह भी उभरकर सामने आ रहा है कि डॉक्टर शिव कुमार क्यों डॉक्टर अलका का बचाव करने में लगे रहे? उन पर ऐसा क्या दबाव था या फिर वह इस खेल में पूरी तरह से शामिल थे? उनके इस झूठ की पोल इस बात से भी खुलती है कि कोर्ट ने एक दिन पहले ही 22 फरवरी की तिथि निर्धारित की है, साथ ही अभी तक स्टे ऑर्डर नहीं दिया गया है। अब आप ही समझे सारे मामले की सीएमओ डॉक्टर शिव कुमार को यह भी पता था कि डॉक्टर अलका ने हाई कोर्ट में केस किया हुआ है और वह मेडिकल लीव पर है। हालांकि उनके मेडिकल लीव की तिथि भी 15 फरवरी को समाप्त हो गई और इस दौरान सूचना यह भी है कि विभाग ने आनन फानन में उसका रिलीव ऑर्डर भी जारी कर दिया। आखिर डॉक्टर अलका क्यों हाई कोर्ट से स्टे लेना चाह रही थी, यह एक बड़ा सवाल है, जबकि उन्हें पता है कि यहां उनकी योग्यता के अनुसार पद नहीं है। डॉक्टरों का भगवान का रूप माना जाता है, क्योंकि वह जनता की सेवा कर उन्हें एक नया जीवन प्रदान करते हैं। सरकारी नौकरी पर रहते हुए डॉक्टरों का ध्यान केवल जनता की सेवा पर होना चाहिए, परंतु डॉक्टर अलका को जनता की परवाह ना होकर केवल अपनी परवाह थी, क्योंकि जहां पर जनता को उनकी जरूरत थी वहां पर वह जाना नहीं चाहती थी।
तो फिर डॉक्टर अलका ने सरकारी पैसे से डीएमआरडी का कोर्स क्यों किया? क्या सिर्फ अपनी सहूलियत के लिए? आइए अब आपको बताते हैं कि पूरा मामला क्या था। करनाल ईएसआई में तैनात महिला डॉक्टर अलका गिरोत्रा एक रेडियोलॉजिस्ट है, जबकि करनाल ईएसआई में ऐसी कोई पोस्ट है ही नहीं, लेकिन फिर भी वह करनाल में कई वर्षों से इस पोस्ट पर तैनात रही। यह हम नहीं कह रहे, बल्कि हरियाणा सरकार की पॉलिसी कह रहे हैं। आप भी अपनी स्क्रीन पर देखें कि रेडियोलॉजिस्ट की पोस्ट प्रदेश में कहां-कहां पर है। इस पॉलिसी के अनुसार करनाल ईएसआई अस्पताल में ऐसी कोई पोस्ट नहीं दी गई है। यह सब अधिकारियों की मिलीभगत से ही चलता रहा। डॉक्टर अलका गिरोत्रा ने सरकार के पैसे से दो वर्ष का डीएमआरडी रेडियोलॉजिस्ट का कोर्स देहरादून स्थित एचआईएसटी यूनिवर्सिटी से किया। कोर्स करने के दौरान डॉक्टर अलका गिरोत्रा को दो वर्ष का वेतन और इस कोर्स की फीस भी बकायदा सरकार के द्वारा दी गई थी। आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, वेतन और इस कोर्स की फीस देने का सरकार द्वारा जारी किया गया यह पत्र। अब सवाल यह आता है कि जब सरकार द्वारा इस कोर्स को करने की फीस भी अदा की गई, फिर भी यह डॉक्टर कोर्स करने के बावजूद जनता की सेवा क्यों नहीं कर रही? आपको बता दें कि रेडियोलॉजिस्ट की पोस्ट हरियाणा में फरीदाबाद, पानीपत, जगाधरी और भिवानी में है, लेकिन यह डॉक्टर करनाल में ही क्यों तैनात रही, जबकि यहां रेडियोलॉजिस्ट की कोई पोस्ट ही नहीं है, ना कोई सुविधा है। Samachar Express के पास इस डॉक्टर के तीन ट्रांसफर ऑर्डर की प्रतियां मौजूद है, जो कि हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, क्योंकि Samachar Express छिपाता नहीं दिखाता है। Samachar Express सबूतों के आधार पर ही सभी खबरों को प्रसारित करता है। डॉक्टर अलका गिरोत्रा, जिसकी पहले 27 जुलाई 2018 को पानीपत से करनाल ईएसआई अस्पताल में नियुक्ति हुई थी, उसके बाद 8 जनवरी 2019 को डॉक्टर अलका गिरोत्रा की प्रतिनियुक्ति ईएसआई अस्पताल जगाधरी सप्ताह में दो दिन के लिए की गई थी, लेकिन उन्होंने वहां जाकर पदभार संभालने की जहमत नहीं उठाई। इसके पश्चात 1 फरवरी 2021 को पुनः अलका गिरोत्रा की नियुक्ति ईएसआई अस्पताल जगाधरी और सप्ताह में एक दिन प्रतिनियुक्ति ईएसआई अस्पताल पानीपत के लिए की गई, जहां पर इस डॉक्टर की जरूरत थी। वह वहां ना होकर अपनी सुविधा अनुसार नौकरी कर रही थी। क्यों? क्या उन्हें जनता की कोई परवाह नहीं थी? जिस जनता की सेवा के लिए इस डॉक्टर ने सरकार की मदद से यह कोर्स किया, उसी सरकार को यह पलीता लगाती रही। डॉक्टर के अभाव के चलते मरीज बिना उपचार के ही अस्पताल से लौट जाते और प्राइवेट डॉक्टरों को मोटी फीस देकर उन्हें उपचार करवाना पड़ता है।
आखिर ऐसी क्या वजह है कि सभी सुविधाएं होने के बावजूद डॉक्टर अपनी ड्यूटी ईमानदारी से नहीं कर रही और सरकार की आंखों में धूल झोंकती रही। आखिरी ट्रांसफर ऑर्डर डॉक्टर को 1 फरवरी 2021 को जारी हुआ और ऑर्डर में साफ लिखा है कि उसी दिन से वह अपना पदभार संभाले, लेकिन ऐसा ना करके डॉक्टर अलका गिरोत्रा 8 फरवरी को मेडिकल लीव पर चली गई और इसकी जानकारी Samachar Express को सीएमओ डॉक्टर शिव कुमार ने दी। साथ ही धमकी भरे लहजे में यह भी कहा कि डॉक्टर अलका गिरोत्रा के पास कोर्ट का स्टे ऑर्डर है, ये भी आप देख लेना। वह कोर्ट के आदेश से करनाल ईएसआई में बैठी है। जब Samachar Express ने इसकी पड़ताल शुरू की तब पता चला कि डॉक्टर अलका गिरोत्रा ने Punjab and Haryana high court में एक सिविल रिट पिटीशन हरियाणा सरकार और अन्य के खिलाफ डाली हुई है, जो दिनांक 15 फरवरी 2021 को विचाराधीन थी। और अब इस मामले में कोर्ट ने अलका गिरोत्रा को अंतरिम स्टे नहीं दिया, साथ ही मामले की सुनवाई के लिए 12 फरवरी की तिथि निर्धारित कर दी, जिसकी प्रति आपके स्क्रीन पर दिख रही है। हम आपको बता दें कि डॉक्टर शिव कुमार के दावे को सुनकर ऐसा लगता है कि जैसे उन्हें अलका गिरोत्रा की पूरी जानकारी है और उन्होंने बिना होमवर्क किए अपने दावे को पुख्ता किया। यही नहीं, उन्होंने इसको लेकर Samachar Express को भी डराने की कोशिश की और गुमराह करने की कोशिश की। उन्होंने यह भी दावा किया कि उनके पास कोर्ट के स्टे ऑर्डर है और वह कोर्ट के आदेश से वहां बैठी है, जबकि ऐसा नहीं है। Punjab and Haryana high court Chandigarh की ऑफिशियल साइट पर स्टे बाबत कोई ऑर्डर नहीं दर्शाया गया। हाईकोर्ट के आदेशों को आपने स्क्रीन पर देखा, मतलब साफ है सरकार द्वारा जारी किए गए ट्रांसफर आदेश कोई मायने ही नहीं रखते। यहाँ पर अधिकारी और कर्मचारी मिलकर रास्ते बनाते हैं और सरकार द्वारा जारी आदेशों को धत्ता बता रहे हैं। अब सवाल यह उठता है कि ट्रांसफर ऑर्डर आने के बाद ही क्यों डॉक्टर अलका मेडिकल लीव पर चली जाती है? क्या मेडिकल लीव सही है या इसमें भी कोई गोलमाल था? क्योंकि यह मेडिकल जो कि सरकार के डॉक्टरों के द्वारा ही किया गया है। मेडिकल लीव के अनुसार डॉक्टर अलका को चोट लगी थी और वह मानसिक रूप से तनाव में थी और वह इस कदर तक तनाव में थी कि वह सीधा हाई कोर्ट में पहुंच गई थी। Samachar Express के पास लीव की कॉपी भी है जो कि स्वयं सीएमओ डॉक्टर शिव कुमार ने उपलब्ध करवाई है और इसकी प्रति आपकी स्क्रीन पर है। यहां सबसे बड़ा सवाल कि जब डॉक्टर अलका मानसिक रूप से तनाव में थी तो वह हाईकोर्ट में कैसे केस डाल सकती है? मतलब साफ है कि यह केवल हाईकोर्ट में केस डालकर ट्रांसफर रुकवाने के लिए खेल खेला गया है। आखिर यह डॉक्टर क्यों तबादला नहीं चाहती?
अधिकारियों की भूमिका भी इस खेल में शामिल है, इसी को इनकार नहीं किया जा सकता। यहाँ सवाल यह भी उठता है कि क्या अधिकारी और डॉक्टर अलका गिरोत्रा मिली भगत कर सरकार और जनता को गुमराह करते रहे या अधिकारियों को डॉक्टर अलका गुमराह करती रही? ये तो जांच का विषय बनता है। साथ ही सवाल यह भी उठता है कि सीएम सिटी में जब यह हाल है तो प्रदेश के अन्य जिलों में अधिकारी क्या गुल खिलाते होंगे। अधिकारियों की बातों से सिर्फ यही बू उठती दिख रही थी कि यह खेल मिली भगत करके खेला जा रहा है और लगता है कि अधिकारी ऐसे खेल खेलने में परिपक्व हैं। इन सब बातों को लेकर जब संबंधित विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर अनिल मलिक से बात की गई तो उन्होंने भी सिर्फ गोल मोल ही जवाब दिए, जिससे साफ पता चलता है कि कहीं ना कहीं इस खेल में उनकी भी रजामंदी थी। हालांकि ईएसआई विभाग की कमान प्रदेश के उस नेता के हाथ में है जो प्रदेश का उपमुख्यमंत्री भी है। हालांकि उपमुख्यमंत्री के पास जितने भी विभाग हैं उनमें से कई विभाग पहले से ही सवालों के घेरे में हैं और उनमें हुए भ्रष्टाचार भी जनता के सामने आए हैं, जिनमें अभी जांच जारी है। देखना यह है कि अब इस खेल का असली खिलाड़ी उपमुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला इस मामले को किस प्रकार से देख ऐसे अधिकारियों और कर्मचारियों के खिलाफ कितना बड़ा एक्शन लेंगे। हरियाणा सरकार जो प्रदेश की जनता को साफ और भ्रष्टाचार से मुक्त शासन देने के दम दिन प्रतिदिन भरती रहती है और सभी विभागों में पारदर्शिता के साथ काम करने की बात करती है, जबकि ऐसा धरातल पर कुछ भी होता दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि सरकार के आदेशों को दरकिनार कर अपनी मर्जी के मुताबिक जिले में अधिकारी मिली भगत से कर्मचारी और अधिकारी नौकरी कर रहे हैं, जहां सरकार से नौकरी करने की तनख्वाह भी ले रहे हैं और पढ़ाई के नाम पर मोटी फीस की वसूली भी कर चुके हैं। साथ ही सरकारी आदेशों को धत्ता बता अपनी मर्जी से जिले में ही नौकरी कर रहे हैं।